है लो एवरीफ़ान वेलकम टू माई चैनल आज मैं आपके शाय करूंगी एक हेर कंडिशनिंग मास्क यह मास्क आपके बालों को सॉफ्ट स्मूध और साइनी बनाएगा और आपके बालों के सारे प्रॉब्लम को खतम करेंगा अगर आपको बहुत जादा हेर फॉल हो रहे है आपके बालों की ग्रोथ नहीं हो रही है आपके बाल बहुत जादा थीन है आप उसको ठीक करना चाहते हो तो आपके इन सारे प्रॉब्लम को खतम करेंगा यह एक हेर मास्क और इसको बनाना बहुत ही आशान है तो चलिए देखते हैं इसको बनाना कैसे है वीडियो पसंद करके काट करके उसका जल निकाल लेना है तो यहां में अलोवेरा को निकाल ली हो अब मैं लूँगे एक मिकसर जार और उसमें इस अलोवेरा को डाल करके उसको ग्राइंड कर लूँगे तो अलोवेरा को अच्छे से ग्राइंड करने के बाद अब हम डालेंगे अपना next ingredient जो कि है एक अंडा जो लोग अंडे को यूज नहीं करना चाहते हैं वो अंडे की जगा बनाना यूज कर सकते हैं दही यूज कर सकते हैं या फिर फ्लैक्सिर्ट जेल यूज कर सकते हैं जो आपको अच्छा लगे वह आप डाल लेना next आपको इसमें डाल देना है 2-3 टेबल स्पून फेनोग्रिक पाउडर यानि की मेथी पाउडर अगर आपके पास मेथी का पाउडर नहीं है तो आप 2 चमच मेथी को रात बर पाने में भीगो के रख दो और फिर आप इसमें डा कि अंधे को कोनेट ऑईल भी यूज कर सकते हैं ओर ये ہिख वह हैदिक यह पेसमें करके लेका लेकर अपने क्लीन बालों पर आप सुत्रे बालों पर अच्छे से लगा लिजेगा कुछ इस तरीका से इसको अच्छे से लगाने के बाद इसको अपने बालों में एक से डेड़ घंटे ऐसा ही लगे रहने दीजिएगा एक से डेड़ घंटे बाद आप इसको कोई भी और्गानिक सैंपू से वाश कर लेजिएगा कंडिशनर यूज मत कीजिएगा इस पैक का मेन इंग्रेडियंट्स है एलोवेरा और एलोवेरा एक बहुत ही अच्छा कंडिशनर है आपके बालों के लिए फॉस्ट यूज में ही आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आपके बाल पहले से जादा सौफ्ट स्मूद और शाइनी हो जाएंगे बेस्ट जल्ट के लिए आप इसको वीक में 102 बार जरूर योज कीजिएगा हमने इसमें जो भी इंग्रेडियंट्स एड किया है वो आपके बालों को सौफ्ट स्मूद और शाइनी बनाने के साथ साथ आपके बालों को लंबे घने और मस्बूत भी बनाएगा तो ये था मे आज का वीडियो आपको वीडियो पसंद आई योप वीडियो पसंद आई इसको लाइक कर दीजेगा श्याय कर दीजेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा ऐसे बहुत सारी इस और एफेक्टीव होम रेमिडी देखने के लिए मैं आपसे मिलती हूँ मेरे